वो हाथ भी किस काम के जो प्रार्थना के समय भगवान की ओर उठाए जाते हैं और किसी की मदद के समय बगल में छिपाए जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PocketTube में। अगर आपने अपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप कोई भी MotivationalStory मिस ना करें। एक बार एक नन्हा सा परिंदा अपने परिवार वालों से बिछड़ गया। बिछड़कर अपने आशियाने से बहुत दूर आ गया था। उस नन्हे परिंदे को अभी उड़ान भरना अच्छे से आता भी नहीं था। उसने उड़ना सीखना अभी अभी शुरू ही किया था। इधर नन्हे परिंदे के परिवार वाले बहुत परेशान थे और उसके आने की राह देख रहे थे। इधर नन्हा परिंदा भी समझ नहीं पा रहा था कि वो अपने आशियाने तक कैसे पहुंचे। वो उड़ान भरने की काफ़ी कोशिश कर रहा था पर बार बार कुछ ऊपर उड़कर गिर जाता। कुछ दूर से एक अनजान परिंदा अपने मित्र के साथ ये बड़े गौर से देख रहा था। कुछ देर देखने के बाद वो दोनों परिंदे उस नन्हे परिंदे के पास आ पहुंचे। नन्हा परिंदा उन्हें देखकर पहले तो घबरा गया, फिर उसने सोचा शायद ये उसकी मदद करे और उसे घर तक पहुंचा दे। वो अनजान परिंदा उस नन्हे परिंदे के पास आया और उससे पूछा, क्या हुआ नन्हे परिंदे, काफ़ी परेशान हो? तो नन्हा परिंदा बोला, मैं रास्ता भटक गया हूँ और मुझे शाम होने से पहले अपने घर लौटना है। मुझे उड़ान भरना अभी अच्छे से आता भी नहीं। मेरे घर वाले बहुत परेशान हो रहे होंगे। क्या आप मुझे उड़ान भरना सिखा सकते हैं? मैं काफ़ी देर से कोशिश कर रहा हूँ पर कामयाबी नहीं मिल रही। तो अनजान परिंदा थोड़ी देर सोचने के बाद बोला, जब उड़ान भरना सीखा नहीं तो इतना दूर निकलने की क्या ज़रूरत थी। वो अपने मित्र के साथ मिलकर नन्हे परिंदे का मजाक उड़ाने लगा। उन लोगों की बातों से नन्हा परिंदा बहुत गुस्सा हो रहा था। अनजान परिंदा हंसते हुए बोला, देखो हम तो उड़ान भरना जानते हैं और अपनी मर्जी से कहीं भी जा सकते हैं। इतना कहकर अनजान परिंदे ने उसके सामने पहली उड़ान भरी। वो फिर थोड़ी देर बाद लौट कर आया और दो चार कड़वी बातें बोलकर फिर से उड़ गया। ऐसा उसने 5-6 बार किया और जब इस बार वो उड़ान भरकर वापस आया तो नन्हा परिंदा वहां पर नहीं था। अनजान परिंदे ने अपने मित्र से पूछा, क्या नन्हे परिंदे ने उड़ान भर ली है? उस समय अनजान परिंदे के चेहरे पर खुशी झलक रही थी। तो उसका मित्र परिंदा बोला, हाँ नन्हे परिंदे ने तो उड़ान भर ली, लेकिन तुम इतना खुश क्यों हो रहे हो मित्र? तुमने तो नन्हे परिंदे का कितना मजाक बनाया। तो अनजान परिंदा बोला, मित्र तुमने केवल मेरी नेगेटिव बातों पर ध्यान दिया, लेकिन नन्हा परिंदा मेरी नेगेटिव बातों पर कम और पॉजिटिव बातों पर ज़्यादा ध्यान दे रहा था। इसका अर्थ ये है कि उसने मेरे मजाक को अनदेखा करते हुए मेरी उड़ान भरने वाली चाल पर ज़्यादा ध्यान दिया और वो उड़ान भरने में सफल हुआ। तो मित्र परिंदा बोला, जब तुम्हें उसे उड़ान भरना सिखाना ही था तो उसका मजाक बनाकर क्यों सिखाया?
तो अनजान परिंदा बोला, मित्र, नन्हा परिंदा अपने जीवन की पहली उड़ान भर रहा था और मैं उसके लिए अजनबी था। अगर मैं उसको सीधे तरीके से उड़ान भरना सिखाता तो वो पूरी ज़िंदगी मेरे एहसान के नीचे दबा रहता और आगे भी शायद ज़्यादा कोशिश खुद से नहीं करता। मैंने उस परिंदे के अंदर छिपी लगन देखी थी, जब उसको कोशिश करते हुए देखा था तभी समझ गया था। उसे बस थोड़ी सी दिशा देने की ज़रूरत है, जो मैंने अनजाने से उसे दी और वो अपनी मंजिल को पाने में कामयाब हुआ। अब वो पूरी ज़िंदगी खुद से कोशिश करेगा और दूसरों से कम मदद मांगेगा। इसी के साथ उसके अंदर आत्मविश्वास भी ज़्यादा बढ़ेगा। मित्र परिंदा अनजान परिंदे की तारीफ करते हुए बोला, तुम बहुत महान हो। जिस तरह से तुमने उस नन्हे परिंदे की मदद की, वही सच्ची मदद है। दोस्तों, सच्ची मदद वही है जो मदद पाने वाले को ये महसूस ना होने दे कि उसकी मदद की गई। बहुत बार लोग मदद तो करते हैं पर उसका ढिंडोरा पीटने से नहीं चूकते। ऐसी मदद भी किस काम की। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि ऐसी ही अगली कहानी सबसे पहले आप तक पहुंचे।